V K News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।
नमस्कार, मैं अभिराज और आप देख रहे हैं VK News. बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता Sonu Sood लॉकडाउन के बाद से सुर्खियों में आ रहे हैं, जिसकी वजह उनकी फिल्में या अभिनय नहीं बल्कि जनता के लिए किए गए उनके महान काम हैं, जिनकी वजह से आज वो एक ब्रांड बन गए हैं। इनकी शोहरत, इतनी शोहरत उनको शायद उनके करियर में कभी नहीं मिली होगी जितनी लोगों की मदद कर कर मिली है। अब आप सोच रहे होंगे कि आज हम उनकी फिर से बात क्यों कर रहे हैं, तो सुनिए। इस बार उन्होंने बरेली में आठ महीने की मासूम बच्ची जिसका नाम manha है, उसकी मदद करने की ठान ली है। इसकी वजह है बच्चे की रीढ़ की हड्डी की दुर्लभ बीमारी। उसे इलाज के लिए सोलह करोड़ का इंजेक्शन चाहिए। manha की मदद के लिए बॉलीवुड स्टार Sonu Sood आगे आए हैं और उन्होंने देश भर के वासियों से मदद की अपील करते हुए उन्होंने एक इमोशनल वीडियो जारी करते हुए manha के इलाज की मदद के लिए अपील की है और साथ ही लोगों को हाथ बढ़ाने के लिए आगे कहा है। उन्होंने कहा है कि खुद भी वो सोलह करोड़ जुटाने में मदद करेंगे और आप भी करिए। आइए देखिए वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपसे गुजारिश करने वाला हूं एक छोटी सी बच्ची जो नौ महीने की है, उसकी जान बचानी है हमें मिलकर। manha नाम है उसका, और ये नौ महीने की बच्ची की जो माँ है सबा परवीन, वो एक सिंगल मदर है और उनके पास अपनी बच्ची को बचाने के लिए आपके अलावा और कोई चारा नहीं है। बच्ची को एस एम ए की प्रॉब्लम है और आप सबको पता है कि एस एम ए का जो एक इंजेक्शन आता है वो सोलह करोड़ रुपए का आता है। हम सब ने बहुत दफा कई बच्चों की जान बचाई है साथ में मिलकर। मैं चाहता हूं कि हम सब मिलकर manha की जान भी बचाएं, ताकि जो उसकी मदर है सबा, उसे पता चले कि हमारे देश में, इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मिलजुल कर थोड़ा थोड़ा भी अगर डालेंगे तो इस छोटी सी बच्ची की जान बच सकती है, इस मां को वो बेटी मिल सकती है। So I request everyone to do their bit in saving the life of this little girl, ताकि हम इस मां को उस बच्ची को दे पाएं। प्लीज थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कीजिए और हम साथ में मिलकर, मैं आपसे वादा करता हूं कि हम इस बच्ची को जरूर बचा लेंगे।
आपको बता दें कि इससे पहले एक्टर रजा मुराद और साथ ही राजपाल यादव भी manha की मदद के लिए देशवासियों से अपील कर चुके हैं, वीडियो वायरल कर चुके हैं। हालांकि अभी भी उसके इलाज के लिए महज छह लाख रुपए जमा हो पाए हैं। दरअसल किला थाना क्षेत्र के जखीरा मोहल्ला के रहने वाली सबा परवीन का पति से तलाक हो चुका है। उनकी आठ महीने की बेटी है जिसका नाम manha है। सबा इन दिनों अपने मायके में रह रही हैं। वहीं जा और जरी का काम करके वो किसी भी तरह से अपनी बेटी का पालन पोषण कर रही हैं और खुद को भी पाल रही हैं। दो महीने पहले ही manha अचानक से बीमार हो गई तो डॉक्टर को दिखाया गया।
लेकिन बीमारी पकड़ में नहीं आई तो वो परिवार वालों के साथ दिल्ली लेकर आए, जहां पर डॉक्टरों ने चेकअप किया तो पता चला कि manha को स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी के नाम की एक दुर्लभ बीमारी है। इसका इलाज इंडिया में कहीं पर भी नहीं है। अमेरिका में इसका इंजेक्शन आएगा जिसकी कीमत करीबन सोलह करोड़ रुपए बताई जा रही है। अब ऐसे में आपको बता दें कि सबा परवीन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और डी एम से लेकर महापौर तक मदद की गुहार लगाई है। बच्ची को बचाने के लिए बरेली के कुछ लोग भी आगे आए, लेकिन सब मिलकर भी अभी तक सिर्फ छह लाख रुपए ही जमा कर पाए हैं। स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी से अमेरिका में हर साल करीब चार सौ बच्चे पीड़ित होते हैं। अभी फिलहाल इस गंभीर बीमारी के ज्यादा मामले नहीं हैं, लेकिन लगातार जिस तरह के मामले सामने आते हैं तो उसमें बच्चों को बचाना काफी मुश्किल पड़ जाती है, क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर आपको पता है कि ज्यादातर लोग इस इंजेक्शन को जो कि सोलह करोड़ का है उसे अफोर्ड नहीं कर पाते। ये मांसपेशियों को खराब कर देने वाली एक दुर्लभ बीमारी है। जब बीमारी गंभीर हो जाती है तो बच्चों की दो साल की उम्र से पहले ही मौत हो जाती है। अब आपको बताते हैं कि आखिर इस बीमारी के लक्षण क्या है। आपको बता दें कि शरीर में पानी की कमी होने लगती है, स्तनपान करने और सांस लेने में काफी दिक्कत होती है, सांस तक लेने में वेंटिलेटर की जरूरत पड़ जाती है, मांसपेशियां इतनी कमजोर हो जाती है कि बच्चे हिलने डुलने लायक भी नहीं रहते। आपको बता दें कि इससे पहले एक ऐसा ही मामला सामने आया था जहां पर महाराष्ट्र में एक साल की बच्ची जिसका नाम वेदिका था उसे भी बीमारी थी। हालांकि उसके इलाज के लिए उस इंजेक्शन को भी लाया गया था जो कि सोलह करोड़ का था, लेकिन उस इंजेक्शन को लाने के बावजूद उसकी जान नहीं बचाई जा सकी और उसकी मौत हो गई। खैर, अब देखना होगा कि क्या ये सोलह करोड़ का इंजेक्शन manha के लिए आएगा और ऐसे में अगर आता है तो क्या वो इंजेक्शन उस बच्ची की जान बचा पाएगा। इस खबर पर आप भी अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और उस बच्ची को बचाने के लिए आप भी अपना हाथ बढ़ाएं। धन्यवाद।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला twenty four by seven digital news channel V K News, राष्ट्र के नाम।